कहते हैं कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं। यही लंबे लंबे हाथ फिर एक बार अपराधियों तक पहुंच गए। कौशाम्बी में लगभग 12 दिन पहले कार सवार गुजरात के व्यापारी को अगवा कर लाखों की लूट को अंजाम दिया गया था। हाई प्रोफाइल मामला होने के चलते कौशाम्बी एसपी, एसएसपी के अलावा प्रयागराज जोन के आईजी, एडीजी सहित घटनास्थल पर पहुंचकर निरीक्षण किया। साथ ही घटना के बारे में व्यापारी से पूछताछ भी की गई और घटना के खुलासे के लिए कई टीमों का गठन किया गया। टीमों ने अलग अलग जगहों पर जाकर घटना के बारे में पूछताछ शुरू कर दी। इसके अलावा वाराणसी से लेकर कौशाम्बी तक जितने भी टोल प्लाजा मिले, उन टोल प्लाजा पर पहुंचकर लुटेरों की गाड़ियों की डिटेल खंगाली। लेकिन लूटकांड में शामिल दोनों ही गाड़ियों के नंबर फर्जी होने के चलते पुलिस को सफलता नहीं मिली। हालांकि पुलिस ने जब FASTag की डिटेल निकाली तो FASTag से पुलिस को लुटेरों के पास पहुंचने का सुराग मिला। पुलिस के अनुसार FASTag भी फर्जी तरीके से बनवाया गया था, लेकिन उसमें मोबाइल नंबर और बैंक खाते की डिटेल सही साझा की गई थी। बैंक खाते की डिटेल और मोबाइल नंबर लखनऊ के शिवपुरम राजाजीपुरम निवासी अंकित गुप्ता की मिली। इस पर पुलिस ने अंकित को दबोच लिया। उसकी गाड़ी से 15 लाख रुपए भी बरामद कर लिए। अंकित ने पूछताछ के दौरान लूटकांड में शामिल लखनऊ के ही अनूप शुक्ला, आदित्य वर्मा और उदय प्रताप का भी नाम बताया, जिसके बाद तीनों को दबोच लिया गया।
गुजरात में काम भी कर रही हैं और अभी इसमें मुख्य रूप से रोशन और बिरजू नाम का व्यक्ति जो मुंबई के रहने वाला है, इसमें भी गिरफ्तार नहीं हो पाई है, तो कार्रवाई कर चल रही है। इसमें सिम कार्ड दे करके और फर्जी FASTag प्रयोग करने के लिए बनाने वाले भी लोगों को पकड़ा गया है, उन लोगों को भी जेल भेजा जा रहा है।
FASTag से किस प्रकार मदद मिली पुलिस को?
FASTag पर देखिए, FASTag बनता है, इसमें गाड़ी का आरसी ली जाती है और गाड़ी का एक एक मोबाइल नंबर लिया जाता है, साथ में बैंक अकाउंट, जिससे कि जब आप गाड़ी गुजरती है तो उस FASTag से आपके अकाउंट को से पैसा कटता है और आपको फ़ोन से सूचना।
पुलिस को ब्लाइंड रॉबरी में FASTag के जरिए सफलता मिली है। साथ ही लूटकांड में शामिल चार अंतरजनपदीय लुटेरों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस को एक लुटेरे की गाड़ी से ही 15 लाख, फर्जी नंबर प्लेट की सफारी गाड़ी, वादी का आधार कार्ड, चार मोबाइल और 30 सिम कार्ड भी मिले हैं। पुलिस की गिरफ्त से अभी भी दो अंतर्राज्यीय लुटेरे दूर हैं। कौशाम्बी पुलिस उनकी तलाश में जुटी है। इतना ही नहीं, लुटेरों ने यह भी बताया कि व्यापारी को लूटने के लिए लगभग ढाई महीने से योजना बनाकर लूटने का प्रयास चल रहा था।
वाराणसी से लेकर कोखराज के बीच कई दफा गाड़ी को ओवरटेक कर कारोबारी को लूटने का प्रयास किया गया था, लेकिन उन्हें सफलता कोखराज के कगोढ़ा के पास मिली थी। पुलिस को अभी भी लूट की रकम को लेकर शंका है। इसके कारण इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से भी संपर्क किया गया है। Punjab Kesari टीवी के लिए कौशाम्बी से अखिलेश कुमार की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।